उदयपुर से 35 किलोमीटर दूर रेलवे ट्रैक पर धमाका हुआ था। इस मामले में रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने बयान जारी किया है कि एक विस्फोट का इस्तेमाल करके रेलवे ट्रैक को उड़ाने की कोशिश की गई है। इस तरह का काम करने वाले सभी लोगों को पकड़कर सजा दी जाएगी। वैष्णव ने कहा कि ATS रेलवे और NIA की टीमें इसकी जांच कर रही हैं।
There was an explosion on a track about 35 kilometers away from Udaipur. The teams of uh, state government ATS, central government NIA, Railways RPF, all the teams are there on the site. Moment the information came, everybody reached at the site. Investigation is going on. Whomsoever has done this kind of uh, destruction activity, destructive activity, they will be severely punished. We'll go to the logical end to make sure that the people who have tried to destroy the track and cause a big accident, they will be punished to the logical end. Simultaneously, for, from the point of view of the passengers, the team to restore the bridge is ready on the site. As soon as the preliminary investigation and taking photographs, collecting evidence is completed, within 3 to 4 hours, the track will be restored and trains will start running again.
पटरी है वो टूटी हुई है और उसकी एफएसएल जांच कर रही है टीम और वो टीम जब जांच की अपनी रिपोर्ट देगी तब पता लगेगा कि किस वजह से हुई है। लेकिन सबसे बात ये है कि रेल को डूंगरपुर ही रोक दिया गया प्रशासन ने और वहाँ पर सारे यात्री उतर गए, सकुशल हैं और उन सभी यात्रियों को बसों से, रोडवेज़ की बसों से और प्राइवेट बसों से इंतजाम सरकार ने करवा कर उनके गंतव्य स्थान पर छोड़ दिया है। तो किसी भी यात्री को किसी तरह की कोई भी दिक्कत नहीं आई है और बहुत एक जो हादसा हो सकता था ईश्वर की कृपा से और लोगों की सजगता से, जो लोग सजग थे उन्होंने जो इस रिपोर्ट किया, ये हादसा बचा है और ये आगे भी अब पूरी सतर्क है पुलिस, पूरी टीम हमारी एफएसएल की लगी हुई है, इंटेलिजेंस टीम लगी हुई है, सब इसको देख रहे हैं इसका क्या कारण है।
सुबह आठ बजे के आसपास सूचना मिली कि ट्रैक को डेटोनेटर के द्वारा क्षति पहुंचाने की कोशिश की गई है। मौके पर सिविल पुलिस के अधिकारी और रेलवे अधिकारी मौजूद हैं और घटना की छानबीन की जा रही है। इसी क्रम में गाड़ी संख्या 19704 जो कि असरवा से उदयपुर की आती है, इसको डूंगरपुर में शॉर्ट टर्मिनेट किया जा रहा है। रेलवे प्रशासन द्वारा मामले की पूरी जांच की जा रही है और छानबीन की जा रही है।
Video desk Amar Ujala dot com.
Download करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।